कान बहना वो समस्या है जो बच्चों से लेकर बड़ों को परेशान कर देती है। एक या दोनों कानों से पीब, मवाद या कुछ भी पतला, गाढ़ा, बदबूदार, रक्त मिश्रित डिस्चार्ज हो रहा हो तो उसे हम कान बहना या otorrhea कहते हैं। इससे बहरापन होने का भी खतरा बना रहता है। होम्योपैथिक में बहुत सारी दवाइयाँ हैं जो आपके इस समस्या को ख़त्म करने के लिए काफ़ी बेहतर और सुरक्षित भी है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Shiv Shankar Pandit, आपका मेरे चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, अगर आपको भी यह समस्या है तो यह वीडियो आपके लिए बहुत ही उपयोगी है। वीडियो को पूरा अवश्य देखें ताकि आप पूरी तरह समझ पाएँ। तो आइए समझते हैं। दोस्तों, कान बहने की पहली मेडिसिन है मूलन ऑयल ईयर ड्रॉप। यह नए तथा पुराने सभी प्रकार के कान की समस्या को ख़त्म करने की काफ़ी बेहतर औषधि है। इसे दिन में तीन बार दो दो बूंद लगातार दो से तीन महीनों तक कान में डालने से प्रायः सभी प्रकार के कान की समस्या खत्म हो जाती है। otorrhea की अगली मेडिसिन है साइलेसिया। इसे आप उस स्थिति में लें जब आपके कान के हड्डी तक गलने लगे और उसे बहुत ही बदबूदार पतला मवाद आ रहे हों, तो इस स्थिति को ठीक करने के लिए साइलेसिया काफ़ी इफेक्टिव मेडिसिन है। इसकी थर्टी पोटेंसी दिन में तीन बार दो दो बूंद सेवन करने से ही आपके कान से पतला बदबूदार स्राव रुक जाएंगे तथा इसके सेवन से आपके कान की हड्डी भी बच जाएगी। दोस्तों, एक और स्थिति आती है जब ये कान के पस काफ़ी गाढ़े, चिपचिपे तथा बदबूदार हों, तो ऐसे कान के स्राव को रोकने के लिए हिपरसल्फ, टेलुरियम तथा सोराइनम बेहतर औषधि है। इसके सेवन से कुछ ही दिनों में आपके कान से गाढ़े, चिपचिपे तथा बदबूदार मवाद सूख जाएंगे एवं आपके कान पहले की तरह स्वस्थ हो जाएगी। हिपरसल्फ तथा टेलुरियम थर्टी दिन में तीन बार दो दो बूंद सेवन करें तथा सोराइनम टू हंड्रेड दिन में एक बार दो बूंद अपने जीभ पर टपकाएं। कान बहने की अगली मेडिसिन है मर्कसॉल। मर्कसॉल आप उस स्थिति में लें जब आप में कान बहने के साथ साथ उसमें दर्द हो तथा कान में मवाद के साथ खून भी आए तो उस स्थिति में मर्कसॉल लाभप्रद औषधि है। इसकी थर्टी पोटेंसी दिन में तीन बार दो दो बूंद सेवन करने से ही आपके कान का दर्द ठीक हो जाएगा तथा साथ ही साथ कान से मवाद के साथ खून आना भी रुक जाएगा। दोस्तों, इसकी अगली मेडिसिन ऐसे रोगियों के लिए है जिनके कान से अधिक मात्रा में दुर्गंधित स्राव निकलते हों तथा ये दुर्गंध इतनी सड़ी और बदबूदार हो कि आपके अगल बगल के बैठे लोग आपके कान के दुर्गंध से परेशान हो जाएं। तो ऐसे स्थिति में इस परेशानी को ख़त्म करने के लिए ऑरम मेटालिकम तथा क्रिजोटम काफ़ी इफेक्टिव मेडिसिन है। इसके थर्टी पोटेंसी दिन में तीन बार दो दो बूंद सेवन करने से ही आपके कान के साथ साथ शरीर के किसी भी स्थान से सड़ी हुई दुर्गंध आना कुछ ही दिनों में बंद हो जाएगा तथा आप अपने इस परेशानी से छुटकारा भी पा लेंगे।
otorrhea की अगली मेडिसिन है काली म्यूर। इसे आप उस स्थिति में लें जब आपके कान बहने के साथ साथ आपको ऊंचा सुनाई देने लगे या बहुत ही कम सुनाई देने लगे, तो इस दोनों परिस्थितियों को ठीक करने के लिए काली म्यूर काफ़ी बेहतर औषधि है। इसके थर्टी परसेंट से दिन में तीन बार दो दो बूंद सेवन करने से ही आपके कान बहने के साथ साथ ऊंचा या बहुत ही कम सुनाई देने की समस्या खत्म हो जाएगी तथा आपका कान बहना भी बंद हो जाएगा। दोस्तों, otorrhea की अगली दो मेडिसिन है कैप्सिकम तथा कलकेरिया सॉल्व। ये दोनों कान बहने की सर्वोत्तम औषधियों में से सर्वश्रेष्ठ है। सिम्टम चाहे कोई भी हो, इससे 90% कान बहने की समस्या केवल इन्हीं दो औषधियों से ठीक हो जाती है। दोस्तों, अगर आपके कर्ण पटल में छेद हो जाए तो ऐसे में ये दोनों मेडिसिन काफ़ी इफेक्टिव है। इसके थर्टी परसेंट से दिन में तीन बार दो दो बूंद सेवन करने से ही आपके कान बहने की समस्या खत्म हो जाएगी तथा साथ ही साथ आपके कर्ण पटल का छेद भी ठीक हो जाएगा। दोस्तों, ध्यान रहे, सिम्टम के अनुसार ही दवाइयाँ लेना है, सभी दवाइयाँ न लें। जिस दवा से आपके कान बहने का सिम्टम मैच कर रहा है केवल उसी दवा का ही चयन करें। दवाइयाँ आप अपने नज़दीकी होम्योपैथिक शॉप या ऑनलाइन शॉप से आसानी से प्राप्त कर सकते हैं। सभी दवाइयाँ सील पैक लें तथा अच्छे ब्रांड का ही लें। W S I, S B L तथा डॉक्टर रेकवेज कंपनी की दवाइयाँ अच्छे हैं, ले सकते हैं। अपने कान बहने की समस्या को जड़ से ख़त्म करने के लिए दवाइयाँ आप लगातार पाँच से छः महीने तक कंटिन्यू लें। इससे आपके कान बहने की समस्या हमेशा के लिए ख़त्म हो जाएगी तथा आप अपने ऐसी समस्या से परमानेंटली छुटकारा पा लेंगे। सो दोस्तों, आज के लिए इस वीडियो में कुछ इतना ही। मुझे उम्मीद है कि मेरी सारी जानकारी आपको समझ में आई होगी। अगर हाँ तो प्लीज़ अपना सपोर्ट दिखाएं तो लाइक बटन को जरूर क्लिक करें। नेक्स्ट आप किस टॉपिक पे वीडियो देखना चाहते हैं प्लीज़ कमेंट करें। मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तथा बेल आइकन को भी जरूर दबा दें ताकि जब भी मैं अपना अगला वीडियो में आपको पता चल जाए। धन्यवाद।